हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। होप करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे और हेल्दी होंगे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे application के बारे में जो सिंपली किसी भी ग्लो साइन बोर्ड या कहीं भी कुछ भी रिटन टेक्स्ट हो उसको सीधा आपकी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दे। तो इस application की खास बात यह है कि ये ऑटो डिटेक्ट लैंग्वेज कर लेता है। ऑटो डिटेक्ट का मतलब क्या हुआ कि सपोज़ यहाँ पे अगर कुछ भी Chinese में या French में लिखा हुआ है एंड आप अपने कैमरे का स्कैनर लाते हो तो ये सिंपली डिटेक्ट कर लेगा कि किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है एंड आपको ट्रांसलेट कर देगा। तो ये आपको जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये कौन सी लैंग्वेज में वो कोड है। तो ये बहुत ही ईजी होगा एंड बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड होगा because ये नॉन Chinese है एंड ये GOOGLE की तरफ से application आती है जिसको आप सिंपली प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप एक ट्रैवलर हो या जब भी बाहर वगैरह कभी भी थोड़ा बहुत भी जाते हो तो ये application के आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because कई बार हमें नहीं पता चल पाता कि हमें क्या करना है या ग्लो साइन का मतलब क्या होता है, because उनकी लैंग्वेज में लिखा होता है जिस कंट्री में आप होते हो। तो सिंपली इस application का यूज़ करके आप अपने इसलिए ट्रांसलेट कर सकते हो एंड आपको बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट होगा एंड application बहुत ही ईजी टू यूज़ है। तो बिना किसी देरी के चलते सीधा फ़ोन स्क्रीन पे एंड वहीं पे मैं आपको बताऊंगा आप इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हो एंड डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल ज़रूर दबाइएगा ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस, सबसे पहले हमें खोलना है प्ले स्टोर एंड यहाँ पे हमें सर्च करना है ट्रांसलेट। गूगल ट्रांसलेट आपको दिखेगा, उसको सिंपली आपको टैप करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद मैंने पहले से कर रखा है, तो इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली इसे ओपन करना होगा एंड ओपन करने के बाद ये आपसे लैंग्वेज सेटअप मांगेगा जिसको आपको सिंपली फिनिश करके छोड़ देना है और कुछ नहीं करना है। उसके बाद कैमरा जो सामने दिख रहा है उस पर टैप करना है, नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपसे परमिशन मांगेगा, आपको सिंपली वो परमिशन दे देनी है। कैमरा ओपन हो जाएगा, आपको डिटेक्टिंग जहाँ दिख रहा है वहाँ टैप करके डिटेक्ट लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके राइट में जिस लैंग्वेज में आप ट्रांसलेट करने चाहते हो उसको चूज़ कर लेना है। यहाँ पे मैंने एक जापानीज ग्लो साइन निकाल रखा है एंड मुझे इसका अपने कैमरे से फोकस मारना है उस वर्ड पे। तो जब ये पूरा वर्ड ट्रांसलेट हो जाए उसके बाद मुझे इस पर क्लिक करना है पॉज ट्रांजिशन पे, तब एक पिक्चर क्लिक हो जाएगी। जब तक ट्रांसलेट ना हो हमें क्लिक नहीं करना है वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। आप देख सकते हो यहाँ जापानीज टू English ट्रांसलेट हो गया है ये। इसी तरह से मैंने थोड़े और सैंपल निकाल रखे हैं, आप सिंपली उसे देखो एंड आपको मेक श्योर करना है जब तक ट्रांसलेट ना हो आपको पॉज ट्रांजिशन पे टैप नहीं करना है। तो ये देखिए, ये French का था, सिंपली कैसे ट्रांसलेट हो गया English में। आप English के अलावा कोई और लैंग्वेज भी चूज़ कर सकते हो। ये Chinese है, इसमें थोड़ा समय भी लग सकता है तो आपको थोड़ा कैमरा ऊपर नीचे करना होगा अपना, बट ये कहीं ना कहीं ले लेता है। तो हम इसको थोड़ा ऊपर नीचे करके एडजस्ट करेंगे एंड जब ये ऐसा हो जाएगा तब हमें टैप करना है। देखिए मैंने टैप किया। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा।